Symphony limited के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में बाय बैक की अप्रूवल दे दी गई है। इस बायबैक में कंपनी दो लाख पचासी हज़ार छः सौ fully paid up equity shares की बायबैक करेगी और ये दो लाख पचासी हज़ार छः सौ total number of equity shares का ज़ीरो पॉइंट फोर वन परसेंट है।
इस बायबैक का प्राइस पच्चीस सौ रुपये प्रति इक्विटी शेयर रखा गया है। तो अगर हम लोग इस बायबैक के प्राइस को इस शेयर के पाँच अगस्त 2024 के क्लोजिंग प्राइस से कंपेयर करें, जो बारह सौ तीस रुपये है, तो ये बायबैक 103 परसेंट के प्रीमियम पर है। और अगर हम लोग इस बायबैक के प्राइस को यानी कि पच्चीस सौ रुपये को 6 अगस्त 2024 के क्लोजिंग प्राइस से कंपेयर करें, जो चौदह सौ बासठ रुपये है, तो अभी ये बायबैक 71 परसेंट के प्रीमियम पर है। इस बायबैक के न्यूज़ आते ही इस शेयर में लगभग 19 परसेंट का उछाल आया है। तो दोस्तों, अभी भी ये बायबैक इकहत्तर परसेंट के प्रीमियम पर किया जा रहा है। तो अगर हम लोग 6 अगस्त के क्लोजिंग प्राइस से भी कंपेयर करें तो आपको इस बायबैक में प्रति इक्विटी शेयर एक हज़ार अड़तीस रुपये का फ़ायदा हो सकता है अगर आपके शेयर्स की बायबैक की जाती है तो।
दोस्तों, इस बायबैक का साइज़ इकहत्तर करोड़ चालीस लाख रुपए का है और ये इकहत्तर करोड़ चालीस लाख रुपए इस कंपनी के इकतीस मार्च 2024 के ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के स्टैंड अलोन रिजल्ट के total paid up equity share capital and free reserve का 9.33 परसेंट है और कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट के total paid up equity share capital and free reserve का 9.99 परसेंट है। कंपनी ये बायबैक टेंडर ऑफर रूट से प्रोपोर्शनेट बेसिस पर कर रही है, यानी कि इस बायबैक में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको अपने शेयर्स को टेंडर करने होंगे और इस बायबैक में प्रमोटर और प्रमोटर ग्रुप भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। कंपनी ने इस बायबैक की रिकॉर्ड डेट 21 अगस्त 2024 फिक्स की है। तो अगर आप इस बायबैक में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपके लिए इस शेयर की बाइंग की लास्ट डेट 20 अगस्त 2024 है और अगर आप एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं तो आपको अपने शेयर्स को होल्ड कर रखना होगा, तभी आप इस बायबैक में पार्टिसिपेट कर पाएंगे।